हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट, बहुत ही ज़्यादा चटपटा एंड आसान नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप बहुत ही कम टाइम में बनाकर तैयार कर सकती हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है रोटी सब्ज़ी बनाने का मन नहीं होता, लगता है कुछ जल्दीबाजी में बन जाए, टेस्टी भी हो, सबको पसंद भी आए। तो यकीन मानिए, ये नाश्ता की रेसिपी आपके घर में सबको पसंद आएगी। इसे आप रात के खाने में भी बना सकते हैं, दोपहर के लिए बना सकते हैं और सुबह के नाश्ते में भी बना सकते हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट बनाएंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक इंच अदरक को छील कर लिया है, चार पाँच लहसुन की कलियाँ ऐड कर देंगे, छः सात हरी मिर्ची। आप मिर्च की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, कितना तीखा आप पसंद करते हैं। इसके बाद हम इसको ग्राइंड कर लेंगे और बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हल्का दरदरा ही रखना है। ये देखिए इस तरीके से, या फिर आप चाहें तो इसको खलबत्ते में कूट कर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है मिक्सिंग बॉल, इसमें हम ऐड कर देंगे गेहूँ के आटा। तो मैं इसमें डेढ़ कप के लगभग में गेहूँ के आटा डाल रही हूँ। वेट में देखा जाए तो ढाई सौ ग्राम के लगभग में आटा है ये। इसी के साथ हम इसमें आधा कप बेसन डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक बड़े साइज़ का बारीक चॉप किया हुआ प्याज, एक बड़े साइज़ का बारीक चॉप किया हुआ टमाटर। आप इसमें अपने मनपसंद की सब्जियां इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी डालना चाहे बारीक चॉप करके डाल सकते हैं। इसी के साथ मैंने 50 ग्राम के लगभग में बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल दिया है। आप चाहे तो पालक के पत्तों को भी चॉप करके डाल सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन का पेस्ट इसमें डाल देंगे। सारा बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट ये नाश्ता बनकर तैयार होता है, टेस्टी भी और हेल्दी भी, और इसे बनाना भी आसान है। बहुत ही कम टाइम में आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पर आधा चम्मच नमक लिया है, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, आधा छोटी चम्मच अजवाइन डाल देंगे, एक छोटी चम्मच साबुत जीरा ऐड करेंगे। इसी के साथ हम इसमें दो से तीन पिंच के लगभग में हींग डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और ये डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है, तो आप इसे ज़रूर डालिएगा। दो तीन पिंच मैंने काला नमक भी डाल दिया है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें आधा नींबू निचोड़ देंगे। आप चाहे तो एक से डेढ़ चम्मच के लगभग में नींबू का जूस इसमें मिला सकते हैं। इससे नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा चटपटा टेस्ट आता है। और इसके बाद हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हमें इसमें पानी नहीं डालना है, पहले सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम जितना ज़रूरत होगी थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे। तो सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है और आटे में अच्छी सी बाइंडिंग आ गई है। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। पानी हमें बहुत ज़्यादा एक बार में नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है, क्योंकि सब्जियां जो हमने इसमें डाला है वो भी पानी छोड़ती है। और इसे हमें बिल्कुल सॉफ्ट सा डो लगा कर तैयार करना है, बिल्कुल चिपचिपा सा डो।
और मैंने इसका डो लगाकर तैयार कर लिया और आप देख सकते हैं डो हमारा बिल्कुल चिपचिपा है। तो इसी तरीके का हमें डो लगाना है। अब हम इसमें आधा छोटी चम्मच के लगभग में तेल डाल देंगे और डो को हमें अच्छे से चिकना कर लेना है। आप यहाँ पर तेल की जगह घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और डो को चिकना करने के बाद साथ के साथ हम इसका नाश्ता बनाएंगे। रेस्ट के लिए नहीं छोड़ना है, क्योंकि जो हमने इसमें सब्जियां डाला है यदि आप उसको रेस्ट के लिए छोड़ोगे तो इसमें से बहुत ज़्यादा पानी छोड़ दीजिए और डो हमारा और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। तो अब हम अपने हाथों में थोड़ा सा सूखा आटा या फिर तेल लगा लेंगे। इसके बाद इसे छोटी छोटी सी लोई तोड़ लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। इसके बाद हम इसको अच्छे से चिकना कर लेंगे। जब ये चिपकने लगे तो थोड़ा सा तेल या फिर सूखा आटा लगा लीजिए और इसके बाद इसको हल्का सा फ्लैट कर दीजिए। इसके बाद हम चलते हैं गैस की तरफ नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पर मैंने लो फ्लेम पर ये पैन गरम किया है। ये लोई हम इसमें डाल देंगे और इसके बाद अपने हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे इस तरीके से और इसके बाद हम इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। जब ये चिपकने लगे तो अपने हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लीजिए और इसको इसी तरीके से हाथों से प्रेस करते हुए इसको हम बड़ा कर देंगे। ये देखिए। और इसको आप लोहे के तवे पर भी बना सकते हैं, लेकिन लोहे के तवे को पहले घी या तेल से पहले अच्छे से ग्रीस कर दीजिएगा। ये नॉन स्टिक पैन है, इसलिए मैंने इसके नीचे तेल या घी नहीं लगाया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा घी डाल देंगे। आप चाहे तो बटर या तेल भी ले सकते हैं। और इसके बाद हम इसको लो फ्लेम पर करीब तीन से चार मिनट तक अच्छे से कुक होने देंगे। इसके बाद हम इसको पलट देंगे और दूसरे साइड से भी करीब तीन से चार मिनट तक कुक होने देंगे। इसी तरीके से दोनों तरफ से उलट पुलट करते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। और ये देखिए, इसे मैंने दोनों तरफ से उलट पुलट करते हुए अच्छे से मैंने पका लिया है। तो इसको अभी हम पैन से बाहर निकाल लेते हैं और बाकी बचे हुए नाश्ता को सेम तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड हेल्दी हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार है। तो यदि आपको रोटी सब्जी बनाने का मन ना हो और कम टाइम में कुछ चटपटा सा नाश्ता बनाना चाहते हैं तो आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करिएगा। ये नाश्ता की रेसिपी आपके घर में सबको पसंद आएगी। टेस्टी भी है, हेल्दी भी है और बनाना भी आसान है। और इसे ट्राई करने के बाद आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी आज की ये रेसिपी, ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching. एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में।